गेहूं की बुवाई का कार्य चल रहा है, लगभग 80 परसेंट बुवाई हो चुकी है। इधर गेहूं के भाव में लगातार तेजी का रुख बना हुआ। गज्जर गेहूं के भाव ही 2700 से 2850 रुपये प्रति क्विंटल तक हो गए हैं, जबकि नए गेहूं आने में अभी चार से पाँच महीने का समय है, जो कि मार्च अप्रैल तक नया गेहूं आएगा। इसी बीच रूस और यूक्रेन के बीच जंग तेज हो गई। हाल ही में यूक्रेन ने रूस पर अमेरिकी मिसाइल से हमला किया, इसके पश्चात तीसरे विश्व युद्ध की आहट होने लगी है। यूक्रेन में खेती को सबसे अधिक नुकसान हुआ। रूस एवं यूक्रेन वैश्विक स्तर पर खाद्यान्न की बड़ी आपूर्तिकर्ता देश है। ऐसे में आने वाले समय के दौरान खाद्यान्न आपूर्ति और अधिक गड़बड़ाएगा। इसका असर भारत पर भी पड़ेगा। दरअसल फिलहाल भारत में गेहूं का स्टॉक सीमित मात्रा में है। यही कारण है कि सरकार गेहूं के भाव में लगातार तेजी होने के बावजूद खुले में गेहूं को नहीं बेच पा रही है। गेहूं के भाव में लगातार तेजी के पश्चात आने वाले वर्ष 2025 में गेहूं का mandi bhav तेज बना रह सकता है। फिलहाल केंद्र सरकार ने हाल ही में गेहूं के समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी की है। गेहूं का समर्थन मूल्य 2025 से 26 विपणन वर्ष के दौरान 2425 रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है। गेहूं के समर्थन मूल्य से वर्तमान में गेहूं का भाव बना हुआ। वर्तमान में गेहूं का mandi bhav ही 2800 रुपये प्रति क्विंटल से अधिक है। खेरची में गेहूं 3000 रुपये प्रति क्विंटल से अधिक के दाम पर बिक रहा है। गेहूं का ऑफ सीजन होने के बावजूद गेहूं की किसी आवक कृषि उपज मंडियों में भरपूर चल रही है। हालांकि बीज वालों की मांग कमजोर पड़ गई, लेकिन आटा निर्माण का गज्जर मिल क्वालिटी गेहूं महंगा बिक रहा है। मंडी नीलाम में गज्जर मिल क्वालिटी गेहूं की आवक कमजोर होने से पचास रुपये प्रति क्विंटल की भाव तेजी आ गई। गेहूं 2790 से 2835 रुपये के भाव से बिक। शादी का दौर होने से आटा बिक्री में इजाफा हो रहा है। आगामी दिनों में गेहूं के भाव में कमी की स्थिति नहीं बताई गई है। वहीं नया गेहूं मार्च से अप्रैल में शुरू होने से गेहूं में तेजी अधिक देखने को मिलेंगे। उज्जैन मंडी के गेहूं के व्यापारियों ने बताया, त्योहार और गेहूं बुवाई का दौर होने से भाव में एकतरफा तेजी आ गई है। खासकर मिल क्वालिटी गज्जर गेहूं में इस साल बड़ी महंगाई देखी जा रही है। आगामी दिन में 50 से 100 रुपये भाव और बढ़ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। गेहूं के भाव का भविष्य साल भर से ही चमकदार चल रहा है। व्यापारी बताते हैं कि आने वाले वर्ष में गेहूं के भाव में तेजी रहेगी। समर्थन मूल्य से अधिक नाम पर गेहूं बिकना आता है। गेहूं का खेरची भाव 2600 से 2800 रुपये प्रति क्विंटल रहने की संभावना है। वहीं mandi bhav 2500 रुपये प्रति क्विंटल से अधिक रहेगा। Bureau report, market times TV.